हिनमस्कर दोस्तों मैं रोशुन आप सभी के स्वागत करता हूं मेरे आपके कुकिंग चैनल बनाओ और खिलाओ में दोस्तों आज हम लोग बनाने वाले हैं नूडल मन्चाव सूप शायद आपने ये पहली बार सुना होगा लेकिन बहुत रियमी बनती है आप इसे खा भी सकते हैं और पी भी सकते हैं तो चलिए बनाते हैं इस पर मैंने कड़ा ही रख दी है इसमें हम 2-3 चमच ओईल डालेंगे 2 चमच चॉप लैसू एक चमच हम डालेंगे इसमें चॉप अद्रक और इन्हें हम 10 सेकेंड तक भूनेंगे अब ही आपके गैस का फ्लेम हाई होना चाहिए हाई फ्लेम पे आपको यह करना है जब यह 10 सेकेंड बस थोड़ी देर ही भूनना है ज्यादा नहीं भूनना है तो अब हम इसमें डालेंगे पानी मैं इसमें लगभग एक लिटर पानी डाल रहा हूं अब हम इसमें कुछ सबजी आड़ करते हैं जैसे बारिक चॉप की हुई गाजा डाल देंगे बारिक चॉप की हुए इसमें डालेंगे प्याच एक प्याज है यह और अब इसमें डालेंगे हम बारिक चॉप की हुआ हुआ शिमला मिर्च यह मैंने दो शिमला मिर्च ले ल का मंचव सूप है यह मैं एक पैकेट ले रहा हूँ यह दस रुपे में आती है आप इसे पूरा एक पैकेट डाल दीजिए स्वाधनुसा नमक डालिए नमक कमी डालिएगा क्योंकि सॉस और जो हमने मसाला डाला है उसमें पहले से नमक है आदा चमच कश्मीरी लालमिच करेंगे याल इसे अच्छे से मिक्स कर देना है अब यह घोल हम धीरे-धीरे करके सूप में अड़ करेंगे इससे इसमें ठीगने साएंगी और इसे आपको मिलाते हुए रहना है और जब यह खूब उबलने लगे यह मेरे पास एक मैगी नूडल का पैकेट है अगर आपके हम इसे 3-4 मिट के लिए इसे उबलने देंगे यह देखिए देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं देख के खाने का मन करता है तो लीजे तयार है हमारे नूडल सूप अब हम इसे सौफ कर लेते हैं उमीद करता हूँ कि आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगे को लाइक और शेयर कीज़े मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीज़े और वेल आइकन प्रेस करते हैं तो आज के लिए अशे साथ तब तक घर में रहिए बनाते रहिए और खिलाते रहिए